Oh my God two पर लटकी सेंसर बोर्ड की तलवार ने फिल्म के मेकर्स को मुसीबत में डाल दिया है। रीजन एक नहीं बल्कि है कई। नंबर वन, अक्षय के लॉर्ड शिवा वाले कैरेक्टर पर है सेंसर बोर्ड को ऐतराज। नंबर टू, फिल्म में चेंजेस करने के लिए हो सकता है मेकर्स को बढ़ानी पड़ जाए फिल्म की release date. Yes, you heard it right. Eleventh August को रिलीज होने जा रही O M G two अब तक सेंसर बोर्ड के चक्कर में उलझी पड़ी है, क्योंकि C B F C ने फिल्म में कई चेंजेस सजेस्ट कर दिए हैं। ऐसे में क्या दस दिन बाद रिलीज हो पाएगी O M G two? Reportedly censor board Oh my God two में Akshay Kumar के प्ले किए हुए कैरेक्टर को बदलने पर अड़ गया है। सेंसर बोर्ड चाहता है कि अक्षय को लॉर्ड शिवा के रूप में ना दिखाया जाए, बल्कि शिवा के दूत के रूप में दिखाया जाए। इतना ही नहीं, C B F C ने फिल्म के कुछ सीन्स पर भी आपत्ति जताई है। खबरों की माने तो Akshay Kumar शिव के कैरेक्टर में नदी से निकलते हुए दिखाए गए हैं। वहीं एक दृश्य में वो स्टेशन पर नल के नीचे बैठकर ध्यान करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसे सीन्स को सेंसर बोर्ड ने ऑब्जेक्शनेबल माना है। C B F C ने इस तरह के बीस कट सजेस्ट किए हैं। ऐसे में ओ my God to के मेकर्स के लिए ये वाकई काफी मुश्किल होगा कि इतने कम वक्त में कैसे इन चेंजेस को कंप्लीट किया जाए। सोर्सेस का ये भी कहना है कि C B F C के चेंजेस को कंप्लीट करने के लिए फिल्म की रिलीज इलेवेंथ अगस्त से आगे बढ़ाई जा सकती है। हालांकि सेंसर बोर्ड ने U A certificate के साथ फिल्म के ट्रेलर को पास कर दिया है, लेकिन चाहते हैं कि sex education के टॉपिक को कवर करने वाली ये फिल्म हर एक एज ग्रुप के लोग देखें। ऐसे में हो सकता है फिल्म की रिलीज आगे बढ़ा दी जाए। बता दें, ओ my God two Akshay Kumar और Paresh Rawal starrer oh my God का सीक्वल है। इस फिल्म में अक्षय कृष्णा के रोल में नजर आए थे। वहीं ओ my God to में अक्षय लॉर्ड शिवा के रोल में नजर आएंगे।